नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है uttar pradesh की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, आम आदमी पार्टी सांसद स्वाति मालीवाल से बदसलूकी मामले में सियासत तेज होती जा रही है। इस मुद्दे पर बीजेपी पहले से ही आप पर हमलावर है, तो अब बसपा सुप्रीमो मायावती भी इस मैदान में उतर आई हैं। मायावती ने कहा कि महिलाओं की सुरक्षा, सम्मान और उत्पीड़न पर दोहरा मापदंड नहीं अपनाना चाहिए। उन्होंने कहा कि स्वाति मालीवाल के साथ अभद्रता के मामले में दोषी पर अब तक कार्यवाही नहीं होना गलत है। ऐसे में राज्यसभा के सभापति और महिला आयोग को भी इस घटना का संज्ञान लेना चाहिए। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, भाजपा के प्रत्याशी DurvijaySinghShakya और सपा प्रत्याशी आदित्य यादव के जीत हार पर शर्त लगी है। इससे जुड़ा अनुबंध पत्र यानी कि कॉन्ट्रैक्ट लेटर इंटरनेट मीडिया पर भी प्रसारित हुआ है। आपको बता दें कि बदायूं में चुनाव नतीजे को लेकर दो ग्रामीणों ने बकायदा लिखा पढ़ी में दो लाख तीस हजार रुपए का कॉन्ट्रैक्ट किया। भाजपा और सपा प्रत्याशी की हार जीत पर लगाई गई शर्त का ये कॉन्ट्रैक्ट लेटर इंटरनेट मीडिया पर तेजी से प्रसारित हो रहा है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, पीएम नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को uttar pradesh स्थित भदोही में जनसभा की। इस दौरान उन्होंने पश्चिम बंगाल में सत्ताधारी दल तृणमूल कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव पर भी टिप्पणी की। पीएम मोदी ने बंगाल की सीएम ममता बनर्जी और सपा के अलायंस पर भी प्रतिक्रिया दी। इसके अलावा उन्होंने साल 2019 में बहुजन समाज पार्टी और सपा के अलायंस पर भी निशाना साधा। पीएम ने कहा कि मैं आज समाजवादी शहजादे से एक सवाल करना चाहता हूं। बुआ तो आपकी इतनी करीबी हैं कि बंगाल से यहां तक आपके पास आई हैं, मगर क्या कभी आपने अपनी नई बुआ से पूछा कि वो बंगाल में यूपी बिहार वालों को बाहरी क्यों कहती हैं? वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, सीतापुर जिले के पल्हापुर गांव में हुए सामूहिक हत्याकांड का खुलासा बृहस्पतिवार को पुलिस ने कर दिया। आईजी रेंज सीतापुर तरुण गाबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पूरे मामले को परत दर परत मीडिया के सामने रखा। उन्होंने बताया कि आरोपी अजीत सिंह ने रात ढाई बजे से सुबह चार बजे के बीच वारदात को अंजाम दिया और फिर अनुराग के आत्महत्या की कहानी गढ़ी। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, रुपयों के विवाद में सोहराब नामक ठेकेदार ने पैंतीस वर्षीय इजहार को बल्ली से मारकर उसकी हत्या कर दी। वहां पर काम कर रहे ठेकेदार के अन्य साथियों ने आनन फानन में उसे कबीर चौराहा अस्पताल ले गए, जहां चिकित्सकों ने मृत घोषित कर दिया। कचहरी चौराहे पर संजय सिंह के मकान का निर्माण हो रहा था, जिसको इजहार बनवा रहा था। इस दौरान सोहराब पहुंचा। बताया गया है कि दोनों में कुछ पैसे को लेकर विवाद था, जिसके बाद उसने वहां लगी बल्ली और रॉड से हमला कर उसकी हत्या कर दी। पुलिस मौजूद लोगों से पूछताछ कर तथ्य इकट्ठे करने में जुटी हुई है। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।